Hello friends, welcome to my YouTube channel English Mantra with BM sir. साथियों, आज के वीडियो में आपके लिए लेकर के आया हूं एक very important topic. Like, share and subscribe. पूरा वीडियो देखना है, अंत तक बने रहना है। स्टूडेंट्स, आज फिर से once again I have come before you with important two words. आजकल हमारा दो मिनट का वीडियो एवरीडे आपके सामने आ रहा है, जो Daily English में चल रहा है, इसको निश्चित रूप से आपको ज्वाइन करना चाहिए। तो आज के हमारे वर्ड्स रहेंगे Felicity एंड Facility. हम आपके लिए सभी प्रकार की सुविधाएं यहाँ उपलब्ध करवाना चाहते हैं, तो उसमें हमें आपके लिए कौन सा वर्ड यहाँ यूज़ करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं वर्ड्स लाइकली सेम लग रहे हैं, F E L I C I T Y, F A C I L I T Y. So you can differentiate these two words with their meaning and pronunciation separately. दोनों चीज़ों को आप समझ सकते हैं। अ, जो सुविधा होती है वो ये वाला वर्ड ना होकर सुविधाओं के लिए ये वाला वर्ड आएगा। देखने में एक जैसा आपको लग रहा होगा। ये है Facility, इसका प्रोनाउंसिएशन Facility. ऊपर वाला वर्ड जो है वो है Felicity, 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 Facility. Felicity का मतलब होता है खुशी या आनंद, और Facility होती है हमारी कोई सुविधा। तो Facility का अगर हम एग्जाम्पल लें तो every facility is available here, यहाँ हर प्रकार की सुविधा उपलब्ध है। और Felicity का एग्जाम्पल अगर हम लेते हैं, Felicity मीन्स खुशी, F E L I C I T Y, तो इसका एग्जाम्पल है actual felicity comes from contentment. वास्तविक खुशी जो होती है वो संतुष्टि से आती है। अपने हृदय के अंदर अगर संतुष्टि है तो ही Felicity आती है, खुशी आती है, आनंद आता है। तो Friends, आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा। सी यू नेक्स्ट लेसन, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।